मैं यहां जिक्र कर रहा हूं बहुजन आंदोलन के नारों की। पहला नारा जो मान्यवर कांशीराम और उनकी टीम दे रही थी वो था, वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। साथियों, पहली बार भारतीय राजनीति में बहुजन समाज को कोई सामाजिक दल चेतना युक्त कर रहा था कि वास्तविकता में एक वोट की कीमत कितनी होती है। इसके पहले मुझे नहीं लगता है कि किसी ने उनको ये समझाया था और मान्यवर कांशीराम समझा रहे थे कि बहुजन आंदोलन जिसका वोट पचासी परसेंट है, उससे दूसरे समाज का, दूसरे दलों का राज चल रहा है और इसलिए उनको ये समझना चाहिए कि वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। वो आगाह कर रहे थे विपक्ष को, ऐसा लग रहा था साथियों। और इसके साथ-साथ उन्होंने केवल विपक्ष को ही नहीं समझाया बल्कि अपने व्यक्तियों को भी समझाया कि हाँ, वोट की कीमत क्या होती है। और उन्होंने नारा दिया, वोट से लेंगे पीएम सीएम, आरक्षण से लेंगे एसपीडीएम। एक बार फिर वह प्रजातांत्रिक मूल्यों की संकल्पना कर रहे थे कि हाँ, हम लोग वोट से प्राइम मिनिस्टर, पीएम और सीएम, ये मान्यवर कांशीराम बता रहे थे अपने बहुजन आंदोलन के शुरुआती और आरंभिक क्षण में। इतना ही नहीं रुके, मान्यवर कांशीराम ने एक बार फिर प्रजातंत्र को जो है एक सरल शब्दों में नारे के रूप में प्रस्तुत किया। वोट से शुरू किया था, वोट से लेंगे पीएमसीएम, आरक्षण से लेंगे एसपीडीएम, और लोगों को बताया जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी, अर्थात प्रजातंत्र भागीदारी का प्रश्न है। मुझे नहीं लगता कि किसी दल ने, किसी राजनैतिक समाजशास्त्री ने, किसी राजनीतिविद ने आम जनता को इतने सरल शब्दों में प्रजातंत्र का अर्थ समझा दिया कि जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी। अर्थात उस समय की जो राजनीतिक सत्ता थी वो सत्ता पर एकाधिपत्य, एकाधिपत्य जमाए हुए थी।
उस एकाधिपत्य को, उस मोनोपोली को मान्यवर कांशीराम इन नारों से तोड़ना चाहते थे। वो कह रहे थे कि जिस वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, वोट से लेंगे पीएमसीएम, आरक्षण से लेंगे एसपीडीएम, और इसके बाद उन्होंने कहा जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी भागीदारी। एक चौथा नारा जिस समाज को वो संबोधित कर रहे थे, जिस समाज को वह संगठित करना चाहते थे, उस समाज को आगाह करने के लिए उन्होंने वो नारा लगाया। वो नारा था, ठाकुर ब्राह्मण बनिया छोड़ बाकी सब हैं डी एस फोर, अर्थात दलित शोषित समाज संघर्ष समिति के लोग। 6 दिसंबर उन्नीस सौ इक्यासी को उन्होंने इसीलिए ये संगठन बनाया डी एस फोर। डी एस फोर लिखा जाता था इस प्रकार जैसे कि एच टू एस ओ फोर लिखा जा रहा हो, यानी कि एक रसायन विज्ञान का कोई फॉर्मूला। और सचमुच मान्यवर कांशीराम रसायन शास्त्री थे, ही वॉज ए साइंटिस्ट, और इसलिए उनके नारों के अंदर वो जो वैज्ञानिकता थी वो दिखाई दे रही थी। डी एस फोर अर्थात दलित शोषित समाज संघर्ष समिति। बहुत लोगों ने जो बहुजनवादी हैं वो बाकायदा इल्ज़ाम लगाते हैं कि शब्द दलित नहीं यूज़ करना चाहिए, लेकिन मान्यवर कांशीराम ने प्रयोग किया और बाद में जब उनको समझ में आया तो उन्होंने बहुजन समाज का भी प्रयोग किया। तो मुझे लगता है कि कुछ लोग समझेंगे और आने वाले समय में बहुजन समाज का भी प्रयोग करेंगे। लेकिन एक नारा जो मुझे लगता है व्यक्तिगत नारा बहुजन आंदोलन के साथ लगा जब मान्यवर कांशीराम विदा ले रहे थे, और मुझे लगता है उसके पहले लगने लगा था वो नारा, कांसी तेरी नेक कमाई तूने सोती कौम जगाई। अर्थात जब हमारा, हमारे बहुजन आंदोलन हमारे समाज को जगा रहा था, बहुजन आंदोलन जगा करके जब सरकारें बनाने लगा, दल ही नहीं, राजनीतिक दल ही नहीं बनाया उसने bahujan samaj party, बल्कि उन्होंने सत्ता पर काबिज हुए। पांच जून, आ, तीन जून उन्नीस सौ तिरानबे को जब पहली सरकार दिखाई पड़ती है, बनती है, संयुग में बनती है, फिर पंचानबे में सरकार बनती है, फिर सत्तानबे में सरकार बनती है, तो नारा स्वतः प्रतिस्फुटित हो जाता है। और वो नारा था, कांशी तेरी नेक कमाई तूने सोती कौम जगाई, बाबा तेरा मिशन अधूरा, कांशीराम करेंगे पूरा, ऐसा लगने लगा था। मुझे लगता है कि यह नारे अपने आप में एक पूरी की पूरी सांस्कृतिक, सामाजिक और राजनैतिक धरातल को परिभाषित करते हैं, प्रजातंत्र के अंदर विश्वास को जगाते हैं और दिखाते हैं कि वास्तविकता में बहुजन आंदोलन, मान्यवर कांशीराम और उसके अनुयायी प्रजातंत्र में कितना विश्वास करते हैं और प्रजातंत्र में विश्वास करने के आधार पर वह वोट में विश्वास करते हैं। One one man one vote, one vote one value. ये जो वोट के अधिकार की बात थी, जो सत्ता के अधिकार की बात थी, प्रजातांत्रिक रूप से सत्ता लेने की बात थी, मुझे लगता है वह इस भारतीय समाज की राजनीति में एक नया प्रयोग था और वह प्रयोग मान्यवर कांशीराम और उनके बहुजन आंदोलन करने करके दिखाया। मैं यहाँ एक नारे का जिक्र जरूर करना चाहूँगा और वो नारा अक्सर bahujan samaj party, बहुजन आंदोलन और मान्यवर कांशीराम के साथ मढ़ दिया जाता है। उस गलतफहमी को आज दूर करना चाहता हूं और वह नारा था तिलक तराजू कलम तलवार। उसके आगे आप लोग खुद समझदार हैं, मैं वो नहीं बोलना चाहूंगा। मैंने मान्यवर कांशीराम से जब मैं अपनी पीएचडी कर रहा था उसके दौरान मान्यवर कांशीराम का इंटरव्यू लिया था और उस इंटरव्यू में बाकायदा पूछा कि मान्यवर आप ये नारे कैसे लग सकते हैं। मान्यवर ने कहा कि ये नारा कब लगा पहली बार 1993 में, जब मैं इटावा में रैली कर रहा था, सपा और बसपा के गठबंधन गठबंधन की सरकार थी, उस समय मेरी रैली चल रही थी। उस रैली में पहली बार कुछ तबकों के लोगों ने, कुछ जर्नल लोगों ने वो नारे लगाए। ये नारा बसपा ने कभी नहीं दिया, बसपा के मंच से ये नारा कभी नहीं लगा। इसलिए मुझे लगता है इस गलतफहमी को आज दूर करना चाहिए कि बार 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 जब भी जब बहुजन आंदोलन अपने लोगों को एकत्रित करना चाहता है और ये माकूल प्रश्न लेके जाना चाहता है कि बहुजन आंदोलन आगे बढ़े, लोग ये प्रश्न उठा करके बहुजन आंदोलन को बदनाम करने का एक बीड़ा उठा लेते हैं और ये नारा जड़ देते हैं। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करूंगा, दर्शकों से ये बताना चाहूंगा कि नहीं, ये नारा बहुजन आंदोलन का नहीं है, ना ही बहुजन आंदोलन में ये लगाया गया, बहुजन आंदोलन के मंच से भी ये नारा नहीं लगा और मान्यवर कांशीराम तो ये नारा लगा ही नहीं सकते थे, क्योंकि एक व्यक्ति जितना प्रजातांत्रिक हो सकता है। कभी भी उन्होंने कोई दल नहीं तोड़ा, उन्होंने कभी बूथ की लूट नहीं कराई जैसा कि दूसरे लोग कराते थे, यद्यपि उनकी सरकारें थी साथियों, और सत्ता के मोह में उन्होंने बहुत दिनों तक गठबंधन भी नहीं चलाया, गठबंधन की सरकारों को भी किनारे कर दिया। तो उस व्यक्तित्व को मुझे लगता है जय भीम और सलाम करना चाहिए। उसके प्रजातांत्रिक मूल्यों को हमें अपनाना चाहिए जिससे कि बहुजन आंदोलन आगे बढ़ सके। और बहुजन आंदोलन प्रजातांत्रिक आंदोलन अगर है वो आगे बढ़ेगा तो इस प्रजातंत्र को मजबूत करेगा, और प्रजातंत्र को मजबूत करेगा तो राष्ट्र को भी मजबूत करेगा। और इसलिए बहुजन आंदोलन में ये जो नारे हैं वो राष्ट्र के निर्माण के लिए दिए हुए नारे हैं।